तो यार यहाँ पे hamster kombat का फाइनल अपडेट आ चुका कि यहाँ पे आप इस airdrop के लिए एलिजिबल हो या फिर नहीं। अगर आप airdrop के लिए एलिजिबल होंगे तो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा जो कि आपको airdrop वाले सेक्शन में देखने को मिल जाएगा। और अगर गाइस आपको ये वाला चीटिंग वाला बेड जो आपको देखने को मिला तो मतलब कि आप इस airdrop के लिए एलिजिबल नहीं होंगे या फिर होंगे तो क्या अपडेट है पूरे डिटेल में बताऊंगा। वीडियो पर आपको लास्ट तक रहना, फटाक से वीडियो को आप इसे लाइक करके Telegram को मस्ट मस्ट ज्वाइन कर लो। कुछ भी अपडेट रहता आपको सिर्फ Telegram पर देखने को मिलने वाला। तो यहाँ पे मैं hamster kombat में जैसे चला जाऊंगा तो आपके सामने कुछ न्यू इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो ये आपका hamster kombat फिलहाल अपडेट हो रहा है, मतलब कि सीजन वन इनका एंड हो चुका और सीजन टू इसका लाइव हो गया। तो अभी करना है क्या, मैं आपको पूरे डिटेल में बताने वाला हूँ। सबसे फास्ट में आपको जो ऑप्शन मिलेगा बेस्ट कार्ड, जहाँ पे आपको कितने कार्ड आपने ग्रैब किए वो सारे कार्ड आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे मैं नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करूंगा। यहाँ पे आपको कितने डेज हो गए hamster kombat को यूज करते हुए, तो यहाँ पे मेरे को टोटली 173 एक सौ तिहत्तर डेज यहाँ पे मेरे को हो चुके इस hamster kombat को यूज करते हुए। इसके बाद मैं नेक्स्ट करूंगा तो यहाँ पे मेरे को बाईस सौ सात यानी कि number of card you upgrade, कितने कार्ड आपने यहाँ पे अपग्रेड किए वो टोटल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो बाईस सौ सात कार्ड मैंने यहाँ पे टोटल अपग्रेड किए थे। इसके बाद में नेक्स्ट आप जैसे ही करोगे तो आपने यहाँ पे टोटल कॉइन्स ऑफ बैलेंस, मतलब कि यहाँ पे कॉइन्स कितने अर्न किए, तो यहाँ पे मेरे को यहाँ पे टोटल जो कॉइन्स देखने को मिल रहा है वो फोर बिलियन प्लस यहाँ पे मेरे को ये कॉइन्स देखने को मिल रहे हैं। इसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपने कितने गेम प्ले किए वो गेम भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा। मैंने यहाँ पे गेम नहीं प्ले किए थे, not include in the game बता रहा है। और इसके बाद नेक्स्ट करोगे तो यहाँ पे आपके सामने ये ऑप्शन मिल जाएगा प्ले इंटरक्लूड सीजन। तो यहाँ पे मतलब कि आप नेक्स्ट सीजन के लिए रेडी हो, यहाँ पे आप नेक्स्ट सीजन में ट्राई कर सकते हो। तो मतलब कि यहाँ पे मेरे को जो ये मेन इंटरफेस वो अपडेट हो चुका और यहाँ पे hamster kombat का डैशबोर्ड भी पूरा चेंज हो चुका, मतलब कि जो पहले था वो अभी यहाँ पे नहीं है, टोटली चेंज हो गया। अगर यहाँ पे आप प्रोफाइल पे क्लिक करोगे यहाँ पे आपको अपना achievement ऑलरेडी वही जो पहले था वो दिख जाएगा और यहाँ पे बाकी जो इंटरफेस है वो सारा चेंज हो चुका। तो यहाँ पे अभी जो गाइज यहाँ पे अगर आप यहाँ पे इस airdrop में फार्मिंग करना चाहते हो तो अभी कैसे होगा वो भी बताऊंगा। और यहाँ पे अभी टैप टैप अगर करोगे तो यहाँ पे आपको डायमंड नहीं मिल रहे, मतलब कि अभी टैप टैप वाला सीन हटा दिया तो ये भी आपके लिए थोड़ा ईजी हो गया। तो यहाँ पे अभी जस्ट आपको डेली कार्ड जो मिल रहे हैं वो अपग्रेड करने होंगे और उसके बदले आपको ये डायमंड मिलेंगे। और ये डायमंड गाइज जो अभी मिल रहा है बहुत कम मिल रहा है, मतलब कि प्रॉफिट पर ओवर देख रहे हो जीरो पॉइंट थर्टी फाइव बन रहा। मैंने पाँच कार्ड जो इनके अपग्रेड किए उसके बदले इतना ही मेरे को पर ओवर डायमंड मिल रहा। अभी क्योंकि यहाँ पे हो सकता है ये डायमंड कम मिल रहा है तो हो सकता है कि यहाँ पे पर रेशियो हो सकता है या फिर कुछ और कन्वर्सन रेशियो हो सकता है, वो आगे चल के हमें पता चलेगा क्योंकि इनका सेकंड सीजन स्टार्ट हो गया और सेकंड मतलब जो फाइव सीजन वो एंड हो चुका। अभी यहाँ पे अगर आप आओगे एडो वाले सेक्शन में तो यहाँ पे आपको कार्ड्स जो देखने को मिल जाएगा कि सीजन वन यहाँ पे ओवर हो गया। अगर कुछ इस टाइप का आपको ऑप्शन मिल रहा है तो यहाँ पे आपको airdrop मिलेगा, ये Confirm है। तो यहाँ पे season one is over, we are calculating your result, they will be ready soon, मतलब कि आपको यहाँ पे एलोकेशन देखने को मिलने वाली है।
आपने अपना विड्रॉल तो लगा लिया, विड्रॉल एंड होने वाला, यहाँ पे टू आवर और बचा, टू our के बाद में आपका डिपॉजिट जो भी है वो विड्रॉल मतलब बंद हो जाएगा। अगर आपने एक्सचेंज में नहीं लिया तो ऑन चेन में अभी भी आप ले सकते हो। ओके, यहाँ पे अभी ऑन चेन अभी भी लाइव है तो यहाँ पे ऑन चेन में विड्रॉल ले सकते हो, टू our के बाद में ये एंड हो जाएगा। और बाकी यहाँ पे आपका कैलकुलेशन हो रहा है, तो ये कैलकुलेशन आपका हो सकता है तेईस तारीख या फिर चौबीस तारीख को ये अपडेट हो जाएगा और जितने आपको टोकन्स मिलने वाले वो यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। ये अपडेट किस बेस पे होगा आपको पता होगा कि आपके प्रॉफिट पर ओवर के बेस पे और achievement के हिसाब से, आपके अर्न टास्क के हिसाब से, और यहाँ पे आप रेफर कितने किए, Telegram सब्सक्रिप्शन, इन सब के सबको मिला के उसके बाद में आपको अपनी एलोकेशन यहाँ पे दी जाएगी और वो कितनी एलोकेशन हो सकती है उसका भी मैं बताने वाला हूँ। तो ओके गाइस, तो यहाँ पे बस सीजन वन एंड हो चुका और सीजन टू की आप तैयारियाँ कर सकते हो, यानी कि सीजन टू में पार्टिसिपेट कर सकते हैं जो सीजन वन में नहीं किया है, या फिर सीजन टू में यहाँ पे उनको एयर ड्रॉप नहीं मिला जिनको यहाँ पे चीटिंग बैड कार्ड मिल गया, तो यहाँ पे कुछ इस टाइप का ये कार्ड शो हो रहा होगा चीटिंग बैड करके। तो यहाँ पे इन्होंने बताया you have been cheating this season, मतलब इस सीजन आपने चीटिंग की थी और next season play fair and take the drop, मतलब कि आप नेक्स्ट सीजन के लिए यहाँ पे ट्राई कर सकते हो और आपको एयर ड्रॉप मिलेगा। अगर आप सही तरीके से सेकंड सीजन में काम करोगे तो आपको डेफिनेटली एयर ड्रॉप मिलने वाला। तो मतलब कि इनका सीधा सीधा कहने का मतलब यही है कि आपको सीजन वन में एयर ड्रॉप नहीं मिलेगा। तो ये एक मतलब बहुत बड़ी गलती है यूजर की, जो कि बहुत से यूजर ने बोट के थ्रू यहाँ पे की जनरेट करके पाँच सौ, छः सौ, हज़ार की जनरेट कर ली, उनको यहाँ पे कोई फ़ायदा नहीं मिला, क्योंकि उनका इतनी सारी मेहनत जो बहुत सारे डेली चिपर कोड कार्ड सारे क्लेम कर करके मतलब कि इतना टाइम वेस्ट किया वो वेस्ट हो गया। क्योंकि यहाँ पे जो प्रॉफिट फर्स्ट सीजन में मिलता है वो सेकंड सीजन में उतना नहीं मिलता। हालांकि यहाँ पे आप सीजन मतलब सेकंड सीजन में भी ट्राई कर सकते हो। और यहाँ पे जो एलोकेशन है वो तेईस या चौबीस तारीख को आपको यहाँ पे एयरड्रॉप वाले सेक्शन में देखने को मिल जाएगी और आपके जितने भी टोकन होंगे वो चौबीस तारीख को आपके अपने वॉलेट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो मतलब कि फिलहाल आपको ये थी hamster kombat की अपडेट। और यहाँ पे जो आपको मतलब प्रॉफिट कितना मिल सकता है अभी इसका तो कोई अंदाज़ा नहीं, क्योंकि यहाँ पे बहुत से यूजर को बाहर निकाला जा रहा है और यहाँ पे जो देखते हैं कितना आपको प्रॉफिट मिल सकता है। बाकी यहाँ पे अर्न वाले सेक्शन में आके ये सारे टास्क को आपको कंप्लीट कर लेना, जिससे कि आपको यहाँ पे कुछ डायमंड मिल जाएंगे और इन डायमंड से आपको प्ले ग्राउंड वाले सेक्शन में क्लिक करना और यहाँ पे बहुत सारे गेम मिल जाएंगे जहाँ पे आपको पर गेम से चार डायमंड ग्राब कर सकते हो। तो यहाँ पे इतना गेम कौन खेलेगा, इसको मैं छोड़ रहा हूँ। मिनी गेम में डेली पजल वाला जहाँ पे एक डायमंड मिल जाएगा, हेक्सा में आपको और मिल जाएगा। इसके बाद माइन कार्ड में जो यहाँ पे आपको ये कार्ड को अपग्रेड कर लेना। न्यू कार्ड में क्लिक करोगे तो आपको जो भी कार्ड्स इधर से होंगे उनको बाय कर लेना, आपको my card में आ जाएंगे ये सारे कार्ड और इनको आपको अपग्रेड करते रहना।
एक तो फ्री वाला, बाकी यहाँ पे 1.1 डायमंड जो भी ये डायमंड लग रहे हैं उनको दे देना, क्योंकि ये आप अर्न वाले सेक्शन में टास्क कंप्लीट करके आप डायमंड को ग्राफ कर सकते हो। तो फिलहाल आपको मतलब कि सीजन टू की यहाँ पे ये जो माइनिंग को स्टार्ट कर देना चाहिए और यहाँ पे कितना प्रॉफिट होगा वो अभी 26 तारीख को ही पता चलेगा। और उससे पहले अगर आपको यहाँ पे 10 से पंद्रह हज़ार बीस हज़ार टोकन मिल जा रहा है तो आपको अपना प्रॉफिट दिखने को मिल जाएगा, क्योंकि प्री मार्केट में जो इसकी प्राइस है जीरो पॉइंट जीरो फाइव के समथिंग, अगर दस हज़ार भी टोकन आपको मिलता है तो यहाँ से आपको प्रॉफिट कम से कम 400 से 500 डॉलर का निकलने वाला। तो ये काफ़ी एक अच्छी बात है, अगर इतना टोकन आपको देता है तो काफ़ी ठीक है, नहीं तो फिर ये प्रोजेक्ट वेस्ट है और मैं यहाँ पे सेकंड सीजन में यहाँ पे मतलब यहाँ पे वर्क नहीं करने वाला हूँ। तो बाकी देखते हैं कितना, अगर दस हज़ार प्लस टोकन देता तो काफ़ी एक अच्छी बात हो जाएगी, क्योंकि बहुत से यूजर ने यहाँ पे मल्टीपल किया था और जिसने चीटिंग नहीं की उनको एयरड्रॉप डेफिनेटली मिलने वाला, कुछ भी मिल सकता है, इसकी कोई गारंटी नहीं। बाकी देखते हैं क्या यहाँ पे इनकी नेक्स्ट अपडेट रहता और कुछ भी ऐसा अपडेट रहेगा तो मैं Telegram पे अपडेट करूँगा। Telegram को जिस भाई ने नहीं ज्वाइन किया ज्वाइन कर लो यार, कुछ भी अपडेट आपको सिर्फ Telegram पे मिलेगा। तो बस आज के वीडियो इतना ही, मिलेगा आपसे बहुत जल्द नेक्स्ट ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो साथ में।